विवर्ज, हम टीवी पर नए ड्रामे बादशा बेगम की पहली एपिसोड टेली कास्ट कर दी गई है बादशा बेगम में सस्पेंस है, थ्रिल का भी तड़का है और सियासत भी पहली केस्ट ऑन एर होने के बाद देखने वालों ने इसके मतालिक मिला जुला रद्यामल दिया ट्विटर पर किसने क्या लिखा ये तो हम बताएंगे ही, मगर ज़रा पहले ड्रामे की कहानी इसकी कास्ट और पहली किस्ट पर बात हो जाए ड्रामे की में कास्ट में शामिल हैं जारा नूर अब्बास, यासिर हुसैन, फरहान साइद, अली रह्मान, कौमल मीर, सुमन अनसारी और शहजाद नवास ड्रामे की कहानी गूमती है एक पीर, शाह आलम और इसके बच्चों के गिर्द पीर शाह आलम का केरेक्टर परफॉर्म कर रहे हैं शहजाद नवास, फरहान साइद बने हैं शाह जोहेव और इसके छोटे भाई मुराद का करदार ने बार रहे हैं अब्दुलहसन, ये दोनों पीर शाह आलम के बेटे हैं, ये लोग पीरापूर नामी रियास्त के करता ध जबके सुमन अनसारी बनी हैं हकीम भी जो खवातीन के तमाम वामलात देखती हैं और इसलिए तो बादशा बेगम हैं, इनके लावा पीर शाह आलम की दो बेटियां भी हैं, नाम है इनके जहां आरा और रोशन आरा, जहां आरा के करेक्टर में हैं जारा नूर अरा के खांगे तोड़ देने का हुकम देती हैं, है तो ये जल्म पर सच है, और वो ऐसे एक इस दोर में भी औरतों पर ऐसा जल्म होना कोई अनोकी बात नहीं, यही तो बदकिस्मती हैं हमारी सुसाइटी की, खैर ओपनिंग सीन्स में जारा नूर अबबास, कॉमल मीर और अली र स्टाइल का फर्क दिखाया गया है, इसमें दिखाया गया है कि पीरों का अपना कानून है, जो इन्होंने मूँ से बोल दिया, वो ही लौ है, गदी की ताकत की वज़े से पीर अवाम को कीड़े मकौडे समझते हैं, और इन से ज्यादा कुछ नहीं, पीर शाह आलम का गाउ जैसे जैसे कहानी मजीद खुलेगी, सब की परफॉर्मेंस खुल कर सामने आ जाएगी, मगर एक बात है, पहली किस से ही ये पता चल गया कि इस टाइप का ड्रामा पाकिस्तानी टीवी स्क्रीन पर काफी एरसे बात देखने को मिला है, और अब बात इस ड्रामे पर अवामी होता है, जी शांत ने ट्वीट किया कि इस ड्रामे को तो नेट्फिक्स पर होना चाहिए था, अब दो रह्मान ने लिखा कि बात्शा बेगम की पहली किस्त ही बहुत शांदार थी, हर एक्टर ने अपना केरेक्टर बेहतरीन अंदाज में निभाया, एक और सारिफ ने जा आफ थ्रोन्स के किरदार, खाल ड्रोगो का कंपैरिजन, यासिर हुसेन के किरदार पीर कैसर से कर डाला, और वो भी मजाहिया अंदाज में, उन्होंने खाल ड्रोगो की तस्वीर पर लिखा, खाल ड्रोगो दिखाना, और यासिर हुसेन की तस्वीर पर केप्शन दी, कि ज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए